Welcome back to my channel. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ इंदौर का मशहूर poha. और इसे बनाना बहुत सरल है। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और साथ channel को subscribe करें। इसके लिए सबसे पहले हमने कढ़ाई में तेल रखा है गर्म होने के लिए। और जब ये गर्म हो जाए तब इसमें हम डालेंगे राई या सरसों के दाने और उसके बाद डालेंगे हम हरी मिर्च और इसको अच्छे से भून लेंगे। और जब हरी मिर्च भुन जाएगी तब इसमें हमने डाले हैं थोड़े से मटर। आप फ्रोज़न मटर या फ्रेश मटर दोनों में से कोई सा भी ले सकती हैं, जो भी आपके पास हो। और इसको भी हम अच्छे से चलाकर तेल में मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हमने डाले हैं करी लीफ, जिसको हमने काट लिया है। इसमें हमने खड़ी करी लीव्स नहीं डाली है, काट कर डाली है ताकि उसका जो टेस्ट है और जो खुशबू है वो अच्छे से poha में आ जाए। और मूंगफली के दाने अलग से हमने रोस्ट कर लिए हैं इसमें, इसी में नहीं डाले हैं अभी। और रोस्ट करके उसे हम रख लेंगे। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, हल्का सा धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर। अगर आप लाल मिर्च नहीं खाते हैं तो इसे आप नहीं डालें। और इन मसालों को भी हमने अच्छे से भून लिया है। और जब ये मसाले भुन जाएंगे तब उसके बाद फिर हम इसमें थोड़ी सी इसमें हमने शक्कर डाल दी है, क्योंकि इंदौर का poha जो होता है वो हल्का सा मीठा होता है, तो इसमें हमने शक्कर डाली है और नमक डाल दिया है। नमक आप अंदाज़ से डालें, क्योंकि जितना आपका poha है उसके हिसाब से आप डालें और थोड़ा सा कम ही रहे, क्योंकि इसमें बाद में हमें और मसाले भी ऐड करने हैं, तो नमक थोड़ा सा आप कम ही रखें। और ये सारी चीज़ें हमारी भुन गई हैं। तो अब इसके बाद जो हमने मूंगफली के दाने ड्राई रोस्ट करके रखे थे वो भी इसमें हम डाल देंगे। अगर आप इसमें ना डालें तो आप ऊपर से भी डाल सकती हैं, लेकिन थोड़ा सा नमक वगैरह इसमें भी एब्जॉर्ब हो जाए तो उसका टेस्ट और अच्छा हो जाता है, तो इसलिए हमने अभी इसी में ही ऐड कर दिए हैं। और उसके बाद हमने poha छान कर और दो तीन पानी में अच्छे से धोकर रखा था, वो poha इसमें हम ऐड कर देंगे।
और इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे क्योंकि नमक वगैरह तो हम पहले से ही डाल चुके हैं। और इन सारी चीज़ों को मिक्स करके इसे हम दो तीन मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। इसमें हमने अब डाल दिया है नींबू का रस और नींबू के रस में भी इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इंदौर में जो poha मिलता है वो ऐसा ही सिंपल ये लोग बना कर रख लेते हैं और उसके बाद जो है मसाले वगैरह हैं वो ऊपर से ऐड करते हैं तो उससे ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो इसके बाद अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेट में निकालने के बाद इसमें हम डालेंगे नमकीन। नमकीन में हमने लिया है, अभी तो अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई प्याज। बारीक हमने काट कर रख ली थी प्याज, उसको इसके ऊपर से हम डाल देंगे। और उसके बाद हमने बूंदी वाली नमकीन ली है जो बहुत तीखी होती है, वो बूंदी वाली नमकीन इसमें डाल दी है। बारीक बेसन के जो सेव होते हैं वो डाले हैं, अनार के दाने डाले हैं और डाला है ऊपर से poha मसाला, जिससे ये जो poha है उसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो एक ये बहुत फेमस डिश है इंदौर की और वहाँ पे इसी तरह से बनाते हैं, ऊपर से ही ये नमकीन वगैरह डालते हैं तो बहुत टेस्टी लगती है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए और साथ ही साथ channel को subscribe करना ना भूलिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और लाइक करना ना भूलिए क्योंकि लाइक से अच्छा लगता है कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।